जय गुरुदेव। नारायण रतन ज्योतिष केंद्र में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज का जो विषय है वह है कि सिद्धि काल में माला की क्या उपयोगिता है और उसको फेरने का क्या नियम है। सभी गुरु और आचार्यों ने सिद्धि काल में मंत्र जप करने के लिए माला विशेष का नियम बनाया है। व्यवहारिक रूप में हम रुद्राक्ष, तुलसी, कमलगट्टे, चंदन, पुत्रजीवा, राजमणि, हल्दी और स्फटिक की माला का प्रयोग करते हैं। मंत्र जप के लिए माला का पूर्ण और शुद्ध होना आवश्यक है। प्रायः माला 108 दाने की होती है, इसलिए दस माला फेरने का अर्थ हुआ कि साधक ने अपने मंत्र का एक हज़ार अस्सी बार जप किया है। वैसे गिनती एक हज़ार की ही मानी जाएगी। जपते समय माला का एक फेरा पूर्ण हो जाने पर सुमेरु तक पहुंचकर वहाँ से विपरीत विपरीत दिशा से जप प्रारंभ कर देना चाहिए। सुमेरु को लांघ कर आगे बढ़ना निषेध माना गया है, वर्जित है। जप करते समय निर्धारित मणियों द्वारा बनी माला ही होनी चाहिए। काम चलाओ या सजावट के रूप में रेडियम, प्लास्टिक की माला नहीं होनी चाहिए, कांच की माला नहीं होनी चाहिए। जप में माला का उपयोग बाएँ हाथ से नहीं करना है। माला के मणियों को नाखून का स्पर्श नहीं होना चाहिए। माला जपते समय उंगलियों और मणियों के बीच कोई व्यवधान अंतर नहीं आना चाहिए। जप करते समय मंत्र को गुप्त रखना चाहिए। गोमुखी नाम के वस्त्र के अंदर रख के ही माला फेरनी चाहिए। खुली माला से यदि जप किया जाता है तो उसका फल यक्ष, राक्षस, बेताल, पिशाच, सिद्ध और विद्याधर ले लेते हैं, इसलिए खुली माला का प्रयोग ना करें। प्रातःकाल जप के समय माला नाभि के सामने होनी चाहिए, दोपहर में हृदय के सामने होनी चाहिए और रात्रि काल में मस्तक के सामने रखकर जप करना अच्छा माना गया है। जप करते समय उच्चारण साफ व स्पष्ट हो। माला को मध्यमा उंगली मध्य पर पर या अनामिका के मध्य पर पर रखकर करना चाहिए और अंगूठे की मदद से उसको एक एक करके मनके को सरकाना चाहिए और एक बार एक मनके पर एक ही मंत्र होना चाहिए। तर्जनी माला से तर्जनी उंगली से माला स्पर्श नहीं होनी चाहिए। जप के समय परस्पर बातें नहीं करनी चाहिए। सुमेरु एक माला के पूर्ण होने का संकेतक होता है। सुमेरु पर जप नहीं किया जाता है। जैसे सुमेरु आ जाए माला को घुमा लें। जप के समय मन प्रसन्न रखें, पूर्ण निष्ठा भाव रखें। स्वयं को जप के योग्य व समर्थ समझें, इष्ट के प्रति पूरी श्रद्धा रखें, एकाग्रचित्त हों, मन में उत्साह हो, दृढ़ निश्चय हो, दृढ़ विश्वास हो, अहंकार, घमंड और गर्व का मान का भाव मन में नहीं होना चाहिए। माला की बनावट सामान्य माला में एक सौ आठ मनके अर्थात दाने होते हैं। कुछ मालाओं में चौवन या सत्ताईस दाने भी होते हैं और एक सुमेरु होता है। प्रत्येक मनके के बीच में गांठ लगी होनी चाहिए ताकि प्रत्येक मनका अलग अलग रहे। माला को गूंथने के लिए सोने, चांदी अथवा रेशमी धागे का प्रयोग करना चाहिए। यदि माला फेरते समय टूट जाए तो चिंता न करें, अपना जप करते रहें और उसके बाद समय निकाल के माला को बना लेना चाहिए, धागे से पिरो लेना चाहिए। मन के साफ हों, स्वस्थ हों, टूटे फूटे ना हों। मंत्र जप के लिए माला का पूर्ण और शुद्ध होना आवश्यक है। किसी भी एक साधना में एक ही माला को तीन बार प्रयोग कर सकते हैं, उसके बाद उसको विसर्जन करना श्रेष्ठ कर रहता है, फिर नई माला का प्रयोग करना चाहिए। जय गुरुदेव।